Hey, hello and what is up traders? Welcome back to another video. Welcome to Finostat Stocks Trader YouTube channel. बात करेंगे HDFC Bank quarter two FY23 results के बारे में। मार्केट मंडे को कैसे परफॉर्म कर सकता है, निफ्टी बैंक निफ्टी के levels भी बताऊंगा। HDFC BANK के रिजल्ट्स के बाद मार्केट में क्या यू टर्न आएगा on the upside, because results यहाँ पे बहुत अच्छे आए हैं। रिजल्ट्स का पूरा बैलेंस शीट जो है पीडीएफ फॉर्मेट में मैंने अपने Free Telegram Channel में अपलोड कर दिया, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप Free Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। रेगुलर मार्केट अपडेट्स के लिए, न्यूज़ के लिए, एंड ऑल्सो यहाँ पे निफ्टी बैंक निफ्टी का आपको एनालिसिस, एडुकेशन levels भी शेयर किए जाते हैं, तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होता है। कल निफ्टी का एक कॉल ऑप्शन भी दिया था, लगभग वन ट्वेंटी फाइव में बाई करवाया था, 17,250 का call option, it made high of 180। तो यहाँ पे बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट्स आपको हुआ होगा। बैंक निफ्टी का भी सेटअप मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया था, तो रेगुलर बेसिस पे आपको यहाँ पे मार्केट अपडेट्स मिल जाते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जरूर ज्वाइन कीजिए। मंडे को कैसे मार्केट परफॉर्म कर सकते हैं आइए देख लेते हैं। उसके पहले HDFC BANK का क्वार्टर टू का रिजल्ट देखिए। यहाँ पे क्वार्टर टू को रिजल्ट्स बहुत अच्छा आए हैं, प्रीवियस क्वार्टर से बहुत अच्छे नंबर्स हम लोग देख सकते हैं। इनफैक्ट नेट, नेट एनपीए भी यहाँ पे जो है आपको देख सकते हैं, यहाँ पे 5 बेसिस पॉइंट से यहाँ पे घट के आया, तो नेट एनपीए के रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। यहाँ पे जो है टोटल इनकम देखिए, टोटल इनकम बैंक का बढ़ के आया 18% से टोटल इनकम यहाँ पे जंप हुआ है बैंक का। यहाँ पे एक्सपेंसेस के जो पॉइंट ऑफ व्यू से जो एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा बढ़ के आने का जो अनुमान था, इसलिए जो ओवर रिएक्शन था स्टॉक में वो नहीं हुआ है, तो एक्सपेंसेस भी कंट्रोल में है। यहाँ पे इनकम बहुत ज़्यादा है बैंक्स का। यहाँ पे जो नेक्स्ट चीज़ देखने के लिए वो है नेट प्रॉफिट। देखिए नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे बढ़ के आया है, लगभग आ, यहाँ पे आप देख सकते हो करीब करीब 10% से जो है नेट प्रॉफिट बढ़ के आया है। उसके बाद हम लोग चेक करते हैं नेट एनपीए। देखिए एनपीएस में यहाँ पे ग्रॉस एनपीए आप देख सकते हैं, यहाँ पे वो भी घट के आया है ग्रॉस एनपीए। नेट एनपीए भी यहाँ पे 5 बेसिस पॉइंट से घट के आया है, तो बहुत अच्छा ये माना जाता है बैंक का एसेट क्वालिटी के लिए। तो बैंक का एसेट क्वालिटी भी यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत अच्छा यहाँ पे जो है एसेट क्वालिटी में भी अप्रिशिएशन हुआ है। अब चार्ट्स में सीधा चलते हैं तो रिजल्ट्स तो बहुत अच्छे हैं। एंड बजाज ऑटो को भी मैंने अपडेट कर दिए थे यहाँ पे ग्रुप पे, तो यहाँ पे बजाज ऑटो का देखिए रिकॉर्ड सेल्स पे यहाँ पे रिकॉर्ड levels पे आए हैं रेवेन्यू एंड एबिटा मार्जिन्स। तो बजाज ऑटो के भी रिकॉर्ड नंबर्स यहाँ पे दर्ज किया गया है क्वार्टर टू रिजल्ट्स। तो यहाँ पे बजाज ऑटो का चार्ट्स पे चलते हैं, स्टॉक ने कैसे रिएक्शन दिया फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में। देखिए स्टॉक ने बिल्कुल ऑपोजिट रिएक्शन दिया है, तो इसका आपको फिर से रिट्रेसमेंट ऑन अपसाइड भी आने को यहाँ पे आपको मिल सकता है, देखने को मिल सकता है on the Monday trading session. तो रिजल्ट्स के पॉइंट ऑफ व्यू पे अगर मैं यहाँ पे तीनों चीज को एक साथ मैं असेंबल करूँ तो यहाँ पे जो है HDFC BANK का रिजल्ट्स बहुत अच्छे आए हैं, लेकिन स्टॉक कुछ खास परफॉर्म नहीं किया था क्योंकि गैप अप इतना बड़ा हुआ था, उसके बाद किसी को भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिला परफॉर्म करने का। अभी एचजीएक्स निफ्टी देख लेते हैं। देखिए एचजीएक्स निफ्टी रिएक्ट करता है यूएस मार्केट से, तो कल यूएस मार्केट आपने देखा होगा कैसे पंप एंड डंप स्कीम चल रहा है यूएस मार्केट में। लेकिन यहाँ पे अगर आप कनेक्ट करेंगे डॉट्स को तो इतने बड़े एक मूवमेंट के बाद थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट बनता है। तो यहाँ पे मुझे लगता है एक ऐसा एंड पैटर्न बनना चाहिए यूएस मार्केट में, यहाँ से जो है एक अच्छा खासा अपसाइड रैली आपको देखने को मिल सकता है। तो अगर सारे पॉइंट्स को मैं अगर ज्वाइन करता हूँ तो यहाँ पे एचजीएक्स निफ्टी 17,040 के levels पे यहाँ पे बंद हुआ 17,047, लगभग 165 पॉइंट्स नीचे बंद हुआ, बिकॉज कल डाउ जोन्स गिरा है, तो इसका चलते आपको बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्शन देखने को मिला है एचडीएफसी निफ्टी में। तो रिजल्ट्स अच्छे आए हैं। एचडीएफसी आपको पता है मार्केट का किंग है, Reliance, HDFC, Bajaj auto, TCS, ITC, तो ये सब जब चलते हैं मार्केट भी चलने लगता है। तो यहाँ पे बात करेंगे कुछ stocks के बारे में भी, लेकिन एचडीएफसी का रिजल्ट्स के बाद आपको क्या करना चाहिए। देखिए स्टॉक में मैं पहले आपको यहाँ पे जो है कुछ मूविंग एवरेजेस यहाँ पे मैं लगा लेता हूँ, ठीक है। 50 और 200 ईएमए बहुत अच्छे से आपको जो है नोट करना है HDFC BANK में, ठीक है। 50 ईएमए आपको मैं यहाँ पे सिखा भी देता हूँ कैसे आपको मूविंग एवरेज लगाना है। पहले इंडिकेटर्स पे जाके आपको मूविंग एवरेज दो बार टाइप करना है, देन उसका स्टाइल जो है दोनों का कलर आपको चेंज करना है। एक जैसे मैंने यहाँ पे एक स्काई ब्लू रख दिया, एक यहाँ पे जो है मैंने यहाँ पे टू हंड्रेड ईएमए करना है, एक का फिफ्टी एक का टू हंड्रेड। ये याद रखिए, एक टू हंड्रेड एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होना चाहिए, एक आपका 50 डे मूविंग एवरेज यहाँ पे आपको लगाना पड़ेगा। तो इसका कलर मैं ऑरेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है 250 डे मूविंग एवरेज आपको यहाँ पे लगा के रखना है। देखिए क्रॉसओवर, आपको यहाँ पे एक क्रॉसओवर दिख रहा है। जब जब ऐसा एक क्रॉसओवर होता है, आप बैक टेस्टिंग कर लीजिएगा मूविंग एवरेजेस में, जब जब ऐसा एक क्रॉसओवर होता है मार्केट में एक यू टर्न, एक रैली आती है ऑन द अपसाइड. तो यहाँ पे HDFC BANK को भी आपको ट्रैक करना है फॉर अ शार्प अपसाइड। यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ गैप डाउन खुलने का, तो अगर यहाँ पे आसपास कहीं पे खुलता है 1430 के आसपास, तो HDFC BANK को हम लोग को शॉर्ट नहीं करना है। यहाँ पे रिजल्ट्स अच्छे आए तो यहाँ पे 1430 के आसपास पे आपको जो है यहाँ पे लॉन्ग कर सकते हैं HDFC BANK में। बहुत अच्छा यहाँ पे आपको रिस्क रिवार्ड मिल जाएगा, नीचे का रिस्क बिल्कुल लिमिटेड है। यहाँ पे मूविंग एवरेज जो 50 डे मूविंग एवरेज है, यहाँ पे 50 ईएमए तक का सपोर्ट मार्केट ले सकती है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस आपको कहीं पे 1420 के आसपास का स्टॉप लॉस, यानी कि सिर्फ दस रुपए का आपको रिस्क होगा on the upside. You see you can get more than 40 points on the upside. तो HDFC BANK का मुझे बहुत अच्छा, यहाँ पे कोटक बैंक भी बहुत अच्छा मोमेंटम में है, तो कॉल ऑप्शन कोटक बैंक का भी आप ले सकते हैं। तो ओवरऑल जो मार्केट का स्ट्रक्चर मुझे लग रहा है मंडे को एक बहुत अच्छा शार्प अपमूव आपको देखने को मिलेगा, जो फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में नहीं हो पाए बिकॉज गैप अप ही इतना खुल गया था। देखिए जो स्मार्ट बुल्स रहते हैं मार्केट के, जो स्मार्ट प्लेयर्स रहते हैं, वो गैप अप ये बहुत बड़े गैप डाउन पे सेलिंग या बहुत बड़े गैप अप पे बाइंग में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, क्योंकि फेयर प्राइस नहीं मिलता। जैसे एमएफएसएल में, जैसे मैक्स फाइनेंशियल में हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे जो है मार्केट आवर्स में कुछ तो ऐसा एक न्यूज़ आया कि एक्सिस बैंक का जो डील था फेयर मार्केट वैल्यू पे नहीं हुआ, इसलिए स्टॉक देखिए करीबन एक ही कैंडल में 15 मिनट के कैंडल में जो है स्टॉक आपको 100 पॉइंट गिरता हुआ दिखा। This is just because of not trading in the fair value. तो यहाँ पे जो है सेल ऑफ आई, उसके बाद कुछ अच्छा न्यूज़ आया, फिर अचानक से ये फिर बढ़ गया। तो मार्केट का ये ऐसा ओवर रिएक्शन आपको देखने को मिलता है जब भी मार्केट नॉइजी हो जाता है, बहुत ज़्यादा ओवर यहाँ पे जो रिएक्शन बहुत ज़्यादा यहाँ पे ओवर रिएक्ट करते हैं मार्केट के पार्टिसिपेंट्स। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी एकदम से तेजी में बिल्कुल आपको जो है आपको तेजी नहीं करनी है, मंदी में आपको बेचना नहीं है। तो कल अगर यहाँ पे मार्केट जैसे एजिक्स दिखा रहा है इस कहीं पे इस लेवल्स पे ओपन हो सकता है, तो ऐसे लेवल्स पे अगर ओपन होगा तो एक विशाल यहाँ पे एक बहुत बड़ा बुलिश एनगल्फिंग कैंडल जो है यहाँ पे खरी करने की मार्केट यहाँ पे स्ट्रेंथ रखती है। मैं आपको फिर से बोलता हूँ, गैप डाउन पे आपको सेल ऑफ नहीं करना, बिकॉज ऑप्शन चेन डेटा भी कुछ यूं बता रहा है। नीचे में कॉल राइटिंग उतना हुआ नहीं है। देखिए अब नीचे में कॉल राइटर्स सब एग्जिट किए हैं, इसीलिए मार्केट जब नीचे आ रहा था कॉल राइटर्स पोजीशन ऐड नहीं, पोजीशन अनवाइंडिंग कर रहे थे स्लोली। तो यहाँ पे जो है मार्केट में जो भी हुआ फ्राइडे ट्रेडिंग सेशन में एडजस्टमेंट ज्यादा हुआ, इसलिए रेंज बाउंड मार्केट ओवरऑल रहा है। यहाँ पे प्रीमियम्स में अगर आप देखेंगे तो कॉल का भी प्रीमियम 50 50 70 70%, ये मॉर्निंग में अगर आप मार्केट को ट्रैक करते हैं, ऑप्शन चेन डेटा अगर आप ट्रैक करते हैं मॉर्निंग को, ये सारे प्रीमियम्स ऑलमोस्ट 100% 120% अपसाइड में थे। आप देखेंगे तो सिर्फ 30%, 20%, 10% रह गया है। इसका मतलब कॉल साइड से भी यहाँ पे जो है पोजीशन अनवाइंड हुआ है, पुट साइड में भी उतना खास प्रीमियम बढ़ा नहीं है। इसका मतलब पुट राइटर भी यहाँ पे अपने पोजीशंस को अनवाइंडिंग नहीं किया। इसका मतलब मार्केट कहीं पे भी गैप डाउन होता है, ऐसा एक बड़ा गैप डाउन होता है तो that is a buying opportunity. इस लेंथ का एक कैंडल आपको देखने को मिल सकता है अगर मंडे को मार्केट अगर गैप डाउन होता है तो तैयार रहिए। अगर यहाँ पे कहीं पे मार्केट खुलता है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ तक भी आपको जाते हुए दिख सकता है। 17,500 तक की भी लेवल्स आपको दिखा सकता है मार्केट मंडे के ट्रेडिंग सेशन में। जिस तरीके से यहाँ पे रिजल्ट्स पैन आउट होता हुआ दिख रहा है, इन्फोसिस के भी रिजल्ट्स बहुत अच्छा आए हैं। तो पहले बात करेंगे यहाँ पे निफ्टी के बारे में। देखिए निफ्टी 15 मिनट टाइम फ्रेम में पहले तो मैंने आपको बता दिया HDFC BANK के रिजल्ट्स अच्छा है तो HDFC BANK में आपको क्या करना है, गैप डाउन होगा तो यहाँ पे गैप डाउन पे आपको बाइंग करना है 1420 के स्टॉप लॉस के साथ 1440, 1450, 1460 तक के आपको लेवल्स दिख सकते हैं HDFC BANK में। उसके बाद कुछ मेजर stocks के बारे में भी बात करते हैं, पहले निफ्टी के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। निफ्टी में आपको क्लियरली यहाँ पे एक ही आपको लेवल है, दैट इज 17,100। 17,100 के आसपास बहुत अच्छा सपोर्ट बन के आ रहा है, तो 17,100 के ऊपर ही निफ्टी को बाइंग में इंटरेस्ट आप लीजिए। यहाँ पे नीचे जितना भी गैप डाउन हो जाए, 17,000 के नीचे भी क्यों ना गैप डाउन हो जाए, आप वेट कीजिए मार्केट को थोड़ा ऊपर एक प्राइस एक्शन बनाने का। हायर राइज हायर लो का स्ट्रक्चर देखेंगे, जिन जैसे ही 17,100 ब्रेक होगा, यहाँ पे जो है हम लोग 17,000 का, यहाँ पे जो है 17,000 या 17,100 का एट द मनी का कॉल ऑप्शन हम लोग बाय कर लेंगे, क्योंकि इसका प्रीमियम भी बहुत नीचे होगा क्योंकि गैप डाउन है। तो यहाँ पे जो है 17,100 का कॉल ऑप्शन, ठीक है, यहाँ पे क्लियरली आपको मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, कॉल ऑप्शन बाय करेंगे, सिर्फ 30-40 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखेंगे। ऊपर का जो लेवल आपको देखने को मिलेगा खतरनाक अपसाइड यहाँ पे मिल सकता है।
ऐसा एक प्राइस एक्शन बना सकती है मार्केट। और आज का भी डे हाई यानी कि फ्राइडे ट्रेडिंग सेशन में जो भी डे हाई लगा था वो भी क्रॉस कर सकती है सोलह हजार चार सौ, सॉरी सेवनटीन थाउजेंड फोर फोर्टी, सत्रह हजार चार सौ चालीस का जो टारगेट यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ मंडे ट्रेडिंग सेशन में। तो 17,100 का जो कॉल ऑप्शन है यह आपका Jackpot हो सकता है, यह आपका जो है Jackpot यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। तो इसके लिए रेडी रहिए, Jackpot के लिए आप ट्रेंडिंग मार्केट ढूंढते हैं तो Monday can be a trending market. यहाँ पे सिचुएशन जो है, जो एनवायरनमेंट है मार्केट का, वो यही बता रही है कि मार्केट मंडे को अगर गैप डाउन खुलेगी, ओवर सोल्ड जोन में चली जाएगी, देन डेफिनेटली हम लोग जो है यहाँ पे लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे कॉल राइटर्स भी ज़्यादा एक्टिव नहीं है ऑन द लोअर एंड, तो यहाँ पे जो है जितने भी कॉल राइटर्स को प्रीमियम डीके का अपॉर्चुनिटी मिलेगा सब ले लेंगे। यहाँ पे ऑन द अपसाइड आपको बहुत अच्छा जो है यहाँ पे अपसाइड रेंज मिल जा रहा है। एंड पुट राइटर्स अनवाइंडिंग नहीं कर रहे, इसका मतलब अपसाइड अभी भी बाकी है मार्केट में। दिवाली का ये जो मंथ या दिवाली आने वाला है तो यहाँ पे दिवाली में बाइंग ज़्यादा आएगी, तो मार्केट में जितना भी गैप डाउन होगा buy on dips will be my strategy, ठीक है। तो यहाँ पे डाउ को देख के नहीं चलना है। देखिए एसजीएक्स निफ्टी पूरा इंडियन मार्केट्स को नहीं चलाती है, एसजीएक्स निफ्टी यहाँ पे इंडियन मार्केट्स खुलते हैं इसका भी प्राइस चेंज हो जाता है, तो इसको इतना ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना है। एंड डाउ का अपना, अमेरिका का अपना प्रॉब्लम है एंड हमारी इकोनॉमी मजबूत है। यहाँ पर हम लोगों को चेक करना है अपने इकोनॉमी में, यहाँ पे डाउ को देख के ट्रेडिंग बिल्कुल आपको नहीं करनी है। तो ये स्ट्रेटेजी रहेगी, ठीक है। फर्स्ट ये स्ट्रेटेजी एंड कुछ भी अपडेट हुआ मैं आपको कल या तो परसों अपने Free Telegram Channel में अपडेट कर दूंगा। बैंक निफ्टी के बारे में बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी में क्लियरली निफ्टी से ज़्यादा मजबूत, देखिए मुझे अगर लॉन्ग शॉर्ट करना है तो निफ्टी को मैं शॉर्ट करना पसंद करूंगा, बैंक निफ्टी को मेरे को लॉन्ग करना है। तो बैंक निफ्टी में और भी मजबूत चार्ट स्ट्रक्चर है। This is just because of HDFC bank. HDFC bank का रिजल्ट अच्छा आएगा, मार्केट ने, स्मार्ट प्लेयर ने पहले ही इसको जो है एक्सपेक्ट कर लिया था, इसलिए देखिए HDFC bank का हायर हाइज हायर लोज, कहीं पे भी यहाँ पे जो है स्विंग लो जो है HDFC bank का नहीं टूटा है, इसका मतलब HDFC bank का जो स्विंग लो है नहीं टूट रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे जो है और भी अपसाइड बाकी है। यहाँ पे जो स्मार्ट प्लेयर्स है, इंस्टीट्यूशंस है, एफ I Is, D I सब यहाँ पे HDFC bank में लॉन्ग बैठे हैं। आपको यहाँ पे बिल्कुल भी अपने माल को बेचना नहीं है, यहाँ पर आपको लेके रखना है, बाय ऑन डिप्स करना है। HDFC bank ऊपर जाएगी तो वो बैंक निफ्टी को पहले ऊपर लेके जाएगी। इसके साथ Kotak, Axis and ICICI bank भी थोड़ा बहुत यहाँ पे सपोर्ट कर दिए, then bank Nifty definitely 40,000 plus expiry I am expecting this Thursday, ठीक है। तो यहाँ पे जो है बैंक निफ्टी में क्लियरली एक ही लेवल आपको यहाँ पे नोट करके रखना है। अगर गैप डाउन खुलता है तो 39,000 के नीचे नहीं जाना चाहिए, 39,000 नीचे अगर ओपनिंग भी होती है सेम एज निफ्टी, ऐसे एक प्राइस स्ट्रक्चर के लिए हम लोग वेट करेंगे, higher highs higher lows. Then जैसे ये सत्रह सॉरी thirty nine thousand one hundred, thirty nine thousand one hundred जैसे ही बैंक निफ्टी क्रॉस करेगी हम लोग कॉल ऑप्शन पे बैठेंगे। बैंक निफ्टी में करीब करीब यहाँ पे 600 से लेके 800 पॉइंट का अपसाइड आप एक्सपेक्ट कर से यहाँ पे चल सकते हैं, एक्सपेक्ट करके ऑन द अबव साइड। तो यहाँ पे हायर साइड पे आपको जो है 600 से लेके 800 पॉइंट का अपसाइड मिल सकता है 39,100 के कॉल ऑप्शन के बाद भी। तो यहाँ पे 39,100 के कॉल ऑप्शन के बाद एंट्री के बाद भी आपको 600 से लेके 800 पॉइंट का मोमेंटम मिल सकता है on the upside. Price action कुछ ऐसा ही बता रहा है। देखिए गैप अप हुआ, गैप अप सस्टेन किया है बैंक निफ्टी ने, यहाँ पे लोस को नहीं तोड़ा है, डे लो को। इतना बड़ा फॉल आया निफ्टी में, फिर भी बैंक निफ्टी ने होल्ड किया है। इसका मतलब बैंक निफ्टी में ज्यादा स्ट्रेंथ है यहाँ पे। एंड बैंकिंग stocks में यहाँ पे हम लोग एक बहुत अच्छा पॉजिटिव डाइवर्जेंस देख रहे हैं। आज HDFC BANK का भी रिजल्ट्स बहुत अच्छा है। इसका मतलब टोटल में अगर डॉट्स को यहाँ पे ज्वाइन करूँ तो मेरे को बैंक निफ्टी में ज्यादा स्ट्रेंथ दिख रहा है। पहला टारगेट रहेगा 39,300 ये मैं जो है गैप डाउन को एडजस्ट करके बोलता हूँ। मंडे को कहाँ खुलेगा वो तो डाउ फ्यूचर के ऊपर है, एडजस्ट के ऊपर है, लेकिन कहीं पे भी खुले आपको 39,100 से लेके 39,200 के रेंज में ये जो स्विंग लो है यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं एंट्री करना है, तो फिर आपको जो है नीचे वाला रिस्क बहुत कम हो जाता है अगर आप नीचे ही एंट्री करते हैं। एंड जब भी ऑप्शन बाइंग में काम कीजिए, पहले 15 मिनट 30 मिनट देख लीजिए, 920, 945, 10, 1020, ये सब स्ट्रेटेजीज में आप काम कीजिए, ज्यादा आपको ऑप्शन बाइंग में पैसा बनेगा। बिकॉज यहाँ पे आप लिमिट ऑर्डर में आपको काम करना होता है। जैसे कल हम लोगों ने जो पुट ऑप्शन लिया निफ्टी का, जो मैंने टेलीग्राम चैनल पे पुट ऑप्शन बताया वो करीब करीब 125 पे यहाँ पे जो है ट्रेड हो रहा था, लेकिन सॉरी 135 पे ट्रेड हो रहा था, लेकिन मैंने बताया कि 125 115 अगर हो तो उसको एंट्री लीजिए। तो यहाँ पे परफेक्ट अपॉर्चुनिटी मिला मुझे एंट्री करने का। एंड पूरा मैंने लिमिट ऑर्डर में, क्योंकि मैंने ऑर्डर प्लेस किया है, मुझे ये एम पैटर्न का भी पूरा लाभ मिला। एंड उसके बाद जो सेलिंग और आई तो यहाँ पे जो है Jackpot मिल गया आपको। अगर फ्राइडे ट्रेडिंग सेशन में 60-70 पॉइंट का मूव मिला ऑप्शन बाइंग में तो वाई नॉट, यहाँ पे आपको जरूर कैप्चर करना चाहिए। प्रॉब्लम हो जाता है साइकोलॉजी का, प्रॉब्लम होता है सेटअप का, एंट्री एग्जिट का प्रॉब्लम हो जाता है ऑप्शन बायर को, इसीलिए पैसा आप नहीं बना पाते हैं। ठीक है, ये प्रॉब्लम को हम लोगों ने सॉल्व कर दिया है। We are handling more than 300 plus client. तो जिसको भी price action strategy, education levels regular basis पे कौन सा लेना है कौन सा बेचना है, अगर आपको पूरा प्रॉपर गाइडेंस चाहिए शेयर बाजार से अगर आपको रेगुलरली पैसा बनाना है ऑप्शन बाइंग में, तो nine eight zero four seven five seven six double one एक ही नंबर है Finostat का। व्हाट्सएप या टेलीग्राम पे हाई हेलो भेजिए। यहाँ पे जो है आपको दिवाली कुछ ऑफर्स भी चल रहे हैं। वन सिक्स डबल नाइन में आपको मंथली प्लान मिल रहा है, तो वो पूरा लाभ उठाइए प्लान का। यहाँ पे जो है रेगुलर बेसिस पे हम लोग 300 प्लस क्लाइंट्स को गाइड कर रहे हैं, आपको भी यहाँ पे पैसा बनाने का बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी मिलेगा। तो बैंक निफ्टी के लिए लेवल सही है। आप देख लेते हैं कुछ stocks यहाँ पे बैंक निफ्टी में क्लियरली देखिए 39,000 से लेके 39,200 इसी रेंज के अंदर आपको एंट्री करना है for the above targets of 39,300, 39,500, 39,800 से लेके 40,000 ये आपका एक्सेस लेवल होगा बैंक निफ्टी में। ठीक है, उसके बाद हम लोग प्राइस एक्शन देखेंगे, फिर सोचेंगे सेलिंग करना है कि बाइंग करना है। ओवरऑल मेरे को अगर गैप डाउन हुआ तो मैं इसमें ज़्यादातर बाइंग में इंटरेस्टेड रहूंगा, बिकॉज प्रीमियम देखिए गैप डाउन में जो है पुट का प्रीमियम बहुत ज़्यादा रहता है, तो पुट राइडर्स जो है उसको राइट करने की कोशिश करेंगे, बिकॉज पुट राइटर्स यहाँ पे जो है अगर पुट राइट्स करते हैं तो मार्केट और ऊपर जाएगा। जो कॉल, जो गलती से कॉल ऑप्शन यहाँ पे जो है बेच के गए थे या तो पुट लेके गए थे, वो सारे यहाँ पे एग्जिट करेंगे। तो वो लोग जब एग्जिट करेंगे ऑपोजिट साइड का ऑर्डर जो डालना होता है वो डालेंगे, तो एक बहुत अच्छा बाइंग यहाँ पे ट्रिगर होके आएगा मार्केट्स में। तो मेरा लॉजिक ये है, इसलिए मैंने बैंक निफ्टी में यहाँ पे रेंज पे बाइंग की सलाह देता हूँ। यहाँ पे निफ्टी में भी रेंज पे आपको बाइंग करना है, ये नहीं कि गैप डाउन खुल गया 200 पॉइंट तो वहां पे आपने सेल कर दिया। यही गलती होता है रिटेलर से, इसलिए पैसा बनता नहीं है। ठीक है, अभी बात कर लेते हैं कुछ stocks के बारे में। इन्फोसिस पहला स्टॉक रहेगा। इन्फोसिस में आपको यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे जो लेवल दिख रहा है मेरे को forty, one four seven five, one four seven five के ऊपर ही आपको बाइंग करनी रहेगी इन्फोसिस में। एंड स्टॉप लॉस आज का डे लो, यानी कि फ्राइडे ट्रेडिंग सेशन का डे लो यहाँ पे आपको लिए स्टॉप लॉस रहेगा। इस लेवल्स पे आपको बाइंग करनी रहेगी। स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे कहीं पे डालना पड़ेगा। दस से बारह रुपए का स्टॉप लॉस लेके चलिए। ऊपर के लिए आपको प्राइस एक्शन जो है ऊपर क्लियरली यहाँ पे जो है seventeen, sorry fourteen seventy nine, fourteen seventy nine, fourteen eighty four, चौदह सौ चौरासी, then fourteen eighty eight, ये प्राइस टारगेट बहुत इजीली देखने को मिलेगा। इसके ऊपर पंद्रह सौ के भी लेवल्स खुल जाते हैं अगर आज का डे हाई क्रॉस हुआ, यानी कि फ्राइडे ट्रेडिंग सेशन का डे हाई अगर क्रॉस कर दिया मंडे ट्रेडिंग सेशन में, देन फिफ्टीन हंड्रेड तक के भी लेवल्स आप लेके चल सकते हैं इन्फोसिस में। इसके बाद कुछ भी अपडेट हुआ मैं अपने Free Telegram Channel में कर देता हूं, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। HDFC BANK का मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। मैक्स फाइनेंशियल में आपको क्या करना है, देखिए मैक्स फाइनेंशियल में ये जो पैनिक सेलिंग आई है, इसके बाद आपको वेट करना है सेवनटीन फोर्टी का लेवल, इसके ऊपर ही आपको बाई करना है। ठीक है, इसके ऊपर बाई कीजिए, सेवनटीन फोर्टी के लेवल्स पे बाई कीजिए मैक्स फाइनेंशियल को। सेवनटीन ट्वेंटी फाइव का लगाइए स्टॉप लॉस, सेवनटीन सिक्सटी, सेवनटीन सेवेंटी एंड सेवनटीन एटी, ये लेवल्स के लिए आपको बाई करना है। शॉर्ट अगर आपको करना है, शॉर्ट के लिए भी आप यहाँ पे जो है मूड बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ऐसा एक पैटर्न फॉर्म का वेट कीजिए। देन एम पैटर्न में हम लोग शॉर्ट करेंगे ऐसे लेवल्स पे, सात सौ सात के नीचे सेल करेंगे, सात सौ बीस का स्टॉप लॉस रहेगा, सात सौ यहाँ पे पहला टारगेट रहेगा, छह सौ नब्बे एंड देन सिक्स एट्टी का रहेगा तीसरा टारगेट। ये तीन टारगेट्स के लिए मैक्स फाइनेंशियल में हम लोग सेल कर सकते हैं। बाइंग का भी लेवल मैंने आपको बता दिया। चौथा स्टॉक रहेगा अदानी पोर्ट्स। अगर सेल करना है तो यहाँ पे भी सेलिंग एक अपॉर्चुनिटी बनेगी, लेकिन जहां पे सपोर्ट मेरे को दिख रहा है वहां से बाइंग की अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, तो इसलिए मैं बाइंग का पहले बता देता हूँ, सेलिंग का मैं आपको बता रहा हूँ। बाइंग के लिए ये लेवल रहेगा स्टॉप लॉस सेवनटीन सेवेंटी एट के स्टॉप लॉस के साथ आप बाई कर सकते हैं अदानी पोर्ट्स को सेवनटीन एट्टी टू के लेवल्स पे। सेवनटीन एट्टी टू के ऊपर अगर देखिए दो दिन का ये डबल बॉटम सपोर्ट ले चुका है अदानी पोर्ट्स, सेवनटीन एट्टी टू के ऊपर आपको सीधा सेवनटीन एट्टी एट, सेवनटीन नाइनटी, सेवनटीन नाइनटी सिक्स, ये तीन प्राइस टारगेट यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस लेता हुआ दिख रहा है अदानी पोर्ट्स। तो सेवनटीन नाइनटी सिक्स के प्राइस टारगेट के लिए अदानी पोर्ट्स को बाई कर सकते हैं। आपको स्टॉप लॉस डालना है सेवनटीन सेवेंटी एट, सेवनटीन के ऊपर बाई करना, यानी कि छह रुपए का रिस्क, ऊपर आपको 10 से लेके 15 रुपए का रिवॉर्ड। तो बहुत अच्छा लेवल अदानी पोर्ट्स में यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड बन रहा है, लेकिन सेलिंग के लिए मैं प्रेफर करूंगा डबल बॉटम सपोर्ट टूटने का, ठीक है। अगर ये डबल बॉटम का जो सपोर्ट है ये अगर टूट जाता है देन 1778 पे ही शॉर्ट कीजिए। देखिए एसएल बोल के कुछ नहीं होता, एसएल पे आपको ट्रेड को रिवर्स करना होता है, जो हम लोग सिखाते हैं अपने क्लाइंट्स को, एंड दे आर प्रॉफिटेबल, ठीक है। यहाँ पे एसएल बोल के मार्केट में कुछ होता नहीं, एसएल में आपको रिवर्स करना होता है ट्रेड को। अगर मार्केट आपके डायरेक्शन में नहीं जा रही है तो अपोजिट डायरेक्शन में तो जाएगी ना, तो यहाँ पर आपको एसएल पे एक ट्रेड को, सौदे को जो है रिवर्स करना होता है। 1778 पे शॉर्ट सेल कीजिए, 1770, 1765 के टारगेट्स के लिए ऊपर का आपको स्टॉप लॉस डालना है 1785 का। बजाज ऑटो का मैंने आपको बता दिया, रिजल्ट्स तो रिकॉर्ड नंबर पे आए हैं। तो बजाज ऑटो में एक price action on the opposite side के लिए वेट कीजिए। यहाँ पे बजाज ऑटो अगर नीचे आता है तो मैं कम क्वांटिटी में ट्रेड करने के लिए प्रेफर करूंगा 50%, अगर ऊपर निकलता है तो 100% क्वांटिटी में ट्रेड करूंगा। तो नीचे के लेवल्स पहले बता देता हूँ, 3550 के नीचे आपको बजाज ऑटो में सेलिंग करना है। 3550 का लेवल, ये लेवल आपको नोट करके रखना है, 3550, 3550 के नीचे ही से, सेल यहाँ पे आपको करना है। 3530, 3520 एंड 3500 के टारगेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जहां पे मेजर मेजर सपोर्ट है बजाज ऑटो का, ठीक है। तो यहाँ पे थर्सडे ट्रेडिंग सेशन का, सॉरी वेडनेसडे ट्रेडिंग सेशन का जो लो है वो आपका सपोर्ट रहेगा नीचे, तो वहां पे आपको शॉर्ट सेल का जो है प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर लेना है। ऑन द अपसाइड यहाँ पे इंटरेस्ट मैं लूंगा, जो अगर ये लेवल क्रॉस करती है ऑन द अपसाइड, तो अपसाइड में thirteen, sorry thirty five seventy five के ऊपर बाइंग में इंटरेस्ट लीजिए। बजाज ऑटो में 3540 का या तो 3550 का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ऊपर आपको जो है 3590, 3600, 3620 एंड 3650 यहाँ पे ही मेजर मेजर रेजिस्टेंस अगर रिजल्ट्स इतने अच्छे आए हैं तो ये रिजल्ट, ये रेजिस्टेंस भी टूट जाएगा, तो उसके ऊपर बहुत बड़ा अपमूव आपको ट्रिगर करके दे सकती है बजाज ऑटो, ठीक है। तो ये सारे लेवल्स मैंने आपको बता दिए। इसके बाद कुछ भी होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा निफ्टी बैंक निफ्टी के चार्ट्स पे भी एंड ऑल्सो स्टॉक ऑप्शन पे भी। जो यहाँ पे जो है Finostat Stocks Trader का टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे जो है यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे आपको लर्निंग वीडियोस मिल जाते हैं and also you get all the analysis video, Nifty, bank Nifty, stock option, result season है अभी, तो आपको रिजल्ट्स का जो यहाँ पे पीडीएफ भी मिल जाएगा। इस चैनल पे आपको शॉर्ट वीडियो भी मिल जाता है जिसपे आपको मेरा खुद का पोजीशन जो मैं बनाता हूँ मार्केट में उसका मैं अपडेट, लाइव अपडेट भी कर देता हूँ। तो शॉर्ट वीडियो में मैंने price action, theta scalping, 920 strategy, 1230 strategy, option buying, option selling, सब कुछ मैंने यहाँ पे जो है मेरा ट्रेडिंग सेटअप भी मैंने आपको यहाँ पे बता के रखी। तो वीडियोस चेक कीजिए, सीखिए मार्केट में, पहले लर्निंग पे फोकस कीजिए, अर्निंग आपको लाइफ टाइम देते रहेगी मार्केट, आपने एक बार अगर सीख लिया तो। चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। आज के लिए पूरा वीडियो इतना ही, फिर मिलते हैं कल के नेक्स्ट वीडियो में।